Good morning children, welcome to Hindi class. Today we will learn 12 खड़ी ता टू ना लटर्स. बच्चों, आज हम सीखेंगे 12 खड़ी ता से ना. लेकिन उससे पहले आओ सीखें मात्राएं. मात्राएं. आओ सीखें मात्राएं. पिछली कक्षा में हमने सीखा था स्वर और वेंजन. अब दोहराते हैं मात्राओं को. आ, आ की कोई मात्रा नहीं होती. There is no मात्रा for आ. Because the each and every letter has a आ sound. Now आ, one standing line, आ की मात्रा. ये हैं छोटी ए की मात्रा. ये बडी की मात्रा. उ, छोटी उ की मात्रा. उ, बडी उ की मात्रा. री, इंग्लिस लेटर सी के जज़ा है, री की मात्रा. ये sound करता है, री. ए, अब वन लाइन ए की मात्रा. आई, लेटर के उपर अगर टू लाइन से हैं, वो है आई की मात्रा. ओ, साइड वन लाइन, अब वन लाइन, ओ की मात्रा. आउ, लेटर के साइड में वन लाइन, और अब टू लाइन से हैं, तो वो है आउ की मात्रा. अब वन डॉट अंग की मात्रा. साइड टू डॉट्स, आहा की मात्रा. ये हैं मात्रा है. अब चलिए सीखते हैं, बारा खड़ी. बारा खड़ी सिखाने के लिए छोटा भीम आ चुका है बच्चों. देखो, सलिए सीखते हैं, ता बारा खड़ी. So, here is छोटा भीम ready to teach you ता बारा खड़ी. So, children, are you ready? Okay, let's start ता बारा खड़ी. ता में आ की मात्रा, ता. ता में छोटी ए की मात्रा, ती. ता में बडी की मात्रा, ती. ता में छोटी उ की मात्रा, तू. ता में बडी उ की मात्रा, तू. तामे री की मात्रा त्री तामे ए की मात्रा ते तामे आई की मात्रा तै तामे ओ की मात्रा तो तामे आउ की मात्रा तव तामे अंग की मात्रा तम तामे अहा की मात्रा तहा चलिए फिर दोहराते हैं let's repeat once again C T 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 Tau Tum Taha now what will come next T after TH THA letter THA THA means A key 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 था में ओ की मात्रा थो था में आओ की मात्रा थाओ था में अम की मात्रा थम था में अहा की मात्रा थाओ But one thing children keep in your mind When you put circle for the थाओ नो You should not draw a line on this circle Okay? You are keeping this circle like this na for writing था लटर Okay but don't draw a line on this circle Okay? था Now next one is था था Next Yes दा बारा खडी दा में आ की मात्रा था दा में चोटी की मात्रा थी दा में बडी की मात्रा थी दा में उ की मात्रा थू दा में बडी उ की मात्रा दू दा में री की मात्रा द्री दा में ए की मात्रा दे दा में आ की मात्रा दै दा में ओ की मात्रा दो दा में अउ की मात्रा दौ दा में अं की मात्रा दम दा में आहा की मात्रा दहा एक बार फिर से दा, दा, दी, दी, दो, दू, दू, दी, दे, दय, दो, दौ, दम, दधा. You have to pronounce like this children. Now, दब, ध दा. दी, दी, दू, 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 द्री, दे, दै, दो, दाव, धम, दह, Okay, and again children, here also, for दा letter, we are keeping circle here now, so don't draw a line on this circle, okay, only you have to draw a line on this standing line, okay, दा, now, next, what will come next letter children, next, ना से नदी, ना से नाओ, so what is the next letter, ना, चले सीखते हैं, ना बारा खड़ी, ना, ना में आ की मातरा, ना, ना में छोटी की मातरा, नी, ना में बडी की मातरा, नी, ना में चोटी उ की मातरा, नू, ना में बडी उ की मातरा, नू, ना में री की मातरा, नी, ना में ए की मातरा, ने, ना में आई की मातरा, नै, ना में ओ की मातरा, नू, ना में आउ की मातरा, नू, नामे अम की मात्रा नम नामे आहा की मात्रा नहा तो ये बारा खड़ी को कैसे बोलेंगे? ना, ना, नी, नी, नू, नू, डी, ने, नई, नू, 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 नहा So, children, practice well this बारा खड़ी Okay, you will get reading only when you learn बारा खड़ी very well Okay, so, your homework now ग्रिहकारी, homework Write बारा खड़ी त, थ, द, ध, ना, one time Okay, this is your homework, children Five letters, बारा खड़ी, you have to write one time Read and write ठीक है? तो आज की कक्षा हां, यहीं समाप्त करते हैं अगली कक्षा में फिर मिलेंगी, धन्यवाद पिर्धे हैं, कर्ड़ी, भीपिर, कर्वाद